हेलो स्टूडेंट, आपका स्वागत है Alpha Institute में। आज हम लोग चैप्टर स्टार्ट करेंगे वंशागति तथा विविधता के सिद्धांत। ठीक है, मैंने चैप्टर का नाम लिख दिया है theory of inheritance and variation. इसमें हम लोग आज बहुविकल्पी क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, तो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, अनुवांशिकी का जनक किसे कहा जाता है? ठीक है, उसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है ह्यूगो डिवरीज, दूसरा है कार्ल कॉरेंस, और तीसरा है ग्रेगर जॉन मेंडल, और जो चौथा है एरिक वान, ठीक है, सेरमाक। इसमें आपका ऑप्शन नंबर जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, ग्रेगर जॉन मेंडल। पहले का आंसर क्या होगा? सी। ठीक है, क्या है इसका नाम? ग्रेगर जॉन मेंडल। ठीक है, ये क्या है आपका अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है, या तो बोल सकते हैं अनुवांशिकी का पिता किसे कहा जाता है? तो ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है। इसमें होता क्या है, इसको कैसे एक, एक लाइन में हम लोग डिफाइन कर सकते हैं इसके बारे में। विज्ञान की वह शाखा, विज्ञान की वह शाखा, ठीक है, क्या बोलते हैं, विज्ञान की वह शाखा जिसमें वंशागति, ठीक है, जिसमें जिसमें वंशागति, ठीक है, क्या होता है, जिसमें वंशागति एवं विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है, एवं विभिन्नताओं का विभिन्नताओं का विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है या फिर अध्ययन करते हैं, अध्ययन करते हैं, उसे अनुवांशिकी कहते हैं। ठीक है, ये समझ में आया सबको कि अनुवांशिकी किसे कहते हैं? तो विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत वंशागति एवं विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है उसे अनुवांशिकी कहते हैं। और इसके पिता का क्या नाम है? इसे जनक कहा जाता है किसको? ग्रेगर जॉन मेंडल को। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वंशागति या फिर अनुवांशिकी इकाई क्या है? ठीक है, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है गुणसूत्र, दूसरा है जीन प्रारूप, और जो तीसरा है गाल्जिकाय, और चौथा है जीन। ठीक है, तो वंशागति के अनुवांशिक इकाई क्या है? इकाई मतलब यूनिट किसे कहते हैं? तो यूनिट कहते हैं जीन को। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा।
ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर जो दो है उसका आंसर हो जाएगा डी, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, क्या हो जाएगा? जीन। अच्छा, जीन क्या होता है? ठीक है, तो जीन क्या होता है? जीन अनुवांशिकी, ठीक है, इसको कैसे लिखे हैं? जीन, जीन अनुवांशिकी, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? ऐसे बोल सकते हैं कि जो जीन होता है उसके अनुवांशिकी की क्रियात्मक इकाई है, जो जीन अनुवांशिकी की क्रियात्मक इकाई है जो, ठीक है, क्या है वो? एक क्रियात्मक इकाई है जो, जो किसी लक्षण की वंशागति, ठीक है, जो किसी लक्षण की, ठीक है, क्या है, जो किसी लक्षण की वंशागति, ठीक है, क्या किसी लक्षण की वंशागति एवं इसके प्रदर्शन को, एवं इसके प्रदर्शन को, ठीक है, क्या करती है? प्रदर्शन, या तो बोल सकते हैं प्रदर्शन के लिए उत्तरदायी होते हैं, प्रदर्शन के लिए, प्रदर्शन के लिए, के लिए उत्तरदायी होते हैं। ठीक है, और जीन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो जॉनसन ने किया था। क्या किया था? जॉनसन ने। ठीक है, जीन शब्द का प्रयोग, प्रयोग सबसे पहले, सबसे पहले या तो बोल सकते हैं सर्वप्रथम, ठीक है, क्या बोल सकते हैं? सबसे पहले, या तो इसको ऐसे भी बोलते हैं जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम, ठीक है, जॉनसन ने किया था। ठीक है, इतना हुआ क्लियर सबको? ठीक है, तो जीन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो जॉनसन ने किया था। किसने किया था? जॉनसन ने। ठीक है, और ये क्या होता है? जीन अनुवांशिक, अनुवांशिकी की क्रियात्मक इकाई है जो किसी लक्षण, ठीक है, जो किसी लक्षण वंशागति एवं इसके प्रदर्शन के लिए क्या होता है? उत्तरदायी होता है। ठीक है, या तो उसको बोलते हैं अनुवांशिकी की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो जीन होती है। या तो इसको एक डायग्राम से भी समझ सकते हैं। ये जैसे क्रोमोसोम हो गया, ठीक है, इसको हम लोग कट किया तो इसको हम लोग ऐसे रबड़ नहीं होता रबड़, उसको हम लोग तान दे तो क्या होता है, ऐसे घिस देते हैं इसको, ठीक है, ऐसे ऐसे हो गया, थोड़ा सा लंबा हो गया। फिर ये क्या होगा, इसको और थोड़ा सा टाइट करेंगे, ठीक है, और इसको खींचेंगे तो ये क्या हो जाएगा, क्रोमोसोम हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, डीएनए सीक्वेंस हो जाएगा, ठीक है। और इसमें एक हार्मोन्स भी होता है, ठीक है, कौन सा हार्मोन्स होता है, देखिए, अरे सॉरी, हार्मोन्स में एक प्रोटीन होता है, ठीक है, जो क्रोमोसोम में एक प्रोटीन होता है, कौन सा प्रोटीन होता है, हिस्टोन प्रोटीन होता है। कौन सा प्रोटीन होता है, हिस्टोन प्रोटीन, ठीक है, हिस्टोन प्रोटीन होता है, ठीक है, हिस्टोन प्रोटीन होता है। और ये आपका क्रोमोसोम हो गया, इसको थोड़ा सा और तानेंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये डीएनए सीक्वेंस हो जाती है, ठीक है, किसको, क्रोमोसोम को। और ये क्रोमोसोम पाया कहाँ जाता है, न्यूक्लियस में, और न्यूक्लियस कहाँ पाया जाता है, सेल में पाया जाता है, ठीक है। और ये क्या हो गया आपका, जीन हो गया। और जो हिस्टोन प्रोटीन पाया जाता है यहाँ पे पाया जाता है, ठीक है। इधर सबको एक क्वेश्चन क्लियर हुआ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, मेंडल के एक गुण प्रसंकरण में कौन सी पीढ़ी हमेशा विषम युग्मजी होती है, ठीक है, विषम युग्मजी होती है, तो कौन सा होता है, ठीक है, तो प्रथम, इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा प्रथम संतति पीढ़ी। क्या हो जाएगा, प्रथम संतति पीढ़ी। तीसरा क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा ए, प्रथम संतति पीढ़ी, ठीक है। और ये विषम युग्मजी होता क्या है, विषम युग्मजी क्या होता है, तो ये होता है प्रभाविता के नियम में। इसमें क्या होता है, जब की पीढ़ी में, ठीक है, जब विपरीत पीढ़ी, ठीक है, इसमें क्या हो, जैसे आ, होता क्या है, ये तो प्रथम पीढ़ी की संतति हो गया, और जो विषम युग्मजी होते क्या है, जब हम लोग जब विपरीत लक्षण, ठीक है, क्या कहते हैं, जब विपरीत लक्षण वाले शुद्ध पौधों में क्रॉस कराते हैं, ऐसे हम लोग एक एग्जाम्पल से देखते हैं, मैं तो ऐसे लिख भी दे रही हूँ, ठीक है, लिखती हूँ, एग्जाम्पल से बताती हूँ तो और से ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। जब विपरीत लक्षण क्या होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, जब विपरीत लक्षण वाले, विपरीत लक्षण वाले शुद्ध पादपों, ठीक है, ये जब विपरीत लक्षण वाले शुद्ध पादपों के बीच क्रॉस कराया जाता है, के बीच क्रॉस कराया जाता है, ठीक है। ऐसे मान लेते हैं ये लंबा पौधा है, ठीक है, और ये क्या है, छोटा पौधा है, या तो बोल सकते हैं बौना पौधा है, ठीक है, बौना पौधा। इसके बीच क्रॉस कराएँगे तो क्या होगा, ठीक है, तो क्या हुआ, सभी क्या हुए, सभी लंबे पौधे हुए, ठीक है। ये क्या हुए, प्रभावी लक्षण। क्या अगर इसमें क्या कौन सा है, एक कैपिटल, ठीक है, इसमें क्या है, बौने पौधे का भी एक कैरेक्टर है और लंबे पौधे का भी कैरेक्टर है, लेकिन हमको दिखेगा क्या बाहर से, अगर वो पौधा हम लोग लगाएँगे तो बाहर से दिखेगा कि वो लंबा है ना, बौना का तो शो नहीं कर रहा है, तो बौना प्रभावी हुआ ही नहीं, ठीक है। जो पौधा लंबा दिखेगा तो कौन सा प्रभावी कर रहा है, लंबा पौधा प्रभावी कर रहा है। अगर हम लोग कोई भी पौधा लगा देते, ठीक है, अब हम लोग क्रॉस करा, एक छोटे पौधे बौने पौधे से क्रॉस करा दिए और दूसरा क्या है कि लंबे पौधे से क्रॉस करा दिए, तो जो क्रॉस कराने के बाद जो हम लोग को प्लांट मिलेगा तो क्या मिलेगा, जो प्रभावी दिखेगा, मतलब जो लंबा अगर बौना दिखेगा तो उसमें क्या होगा जाएगा, बौना पौधा प्रभावी हो जाएगा, लेकिन जो लंबा पौधा प्रभावी होगा, ठीक है, लंबा है तो इसमें प्रभावी कौन है, कैपिटल टी, ठीक है, तो प्रभावी कौन हो जाएगा, कैपिटल टी हो जाएगा, तो कौन सा प्रभावी हो जाएगा, लंबा पौधा। तो वही बोला, जब विपरीत लक्षणों वाले शुद्ध पादपों के बीच क्रॉस कराया जाता है तो उसमें जो प्रभावी लक्षण होते हैं उसे ही उस पीढ़ी को विषम युग्मजी पीढ़ी कहते हैं। और ये किसमें होते हैं, प्रथम पीढ़ी में, ठीक है, इसमें प्रथम संतति पीढ़ी में होते हैं। क्लियर हुआ सबको, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कम प्रभावी नियम के लिए सही है। इसमें आपका चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है कारक जोड़े में होते हैं, दूसरा बी वाला दिया है लक्षण का निर्धारण कारक नामक विविक्त, ठीक है, विविक्त डिस्क्रिप्ट इकाइयों द्वारा होता है, और उसके बाद तीसरा ऑप्शन दिया है यदि कारक जोड़ो, ठीक है, कारक जोड़ो के सदस्य असमान हो तो इनमें से एक कारक दूसरे, ठीक है, दूसरे कारक पर प्रभावी होता है, और चौथा ऑप्शन दिया है उपरोक्त सभी। तो इसमें हो जाएगा चौथा ऑप्शन क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी होते हैं प्रभावी नियम के लिए, ठीक है। तो चौथा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
इसमें चौथा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, सभी हो जाएँगे, ठीक है, उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी, ठीक है। तो उसमें दिया है क्या है, इसमें कारक जोड़े में होते हैं, ठीक है। अब प्रभाविता का प्रथम नियम होता क्या है, मतलब प्रभाविता का नियम क्या है ये देख लेते हैं। तो उसमें होता है क्या है, जब हम लोग विपरीत लक्षणों को देखते हैं, वो देखेंगे तो हम लोग का तीनों पॉइंट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। प्रभाविता का नियम हम लोग देखेंगे तो तीनों पॉइंट क्लियर हो जाएगा, जो उसमें दिया है ऑप्शन में कि कारक जोड़े में होते हैं, और दूसरा दिया है लक्षणों का निर्धारक कारक नामक विविक्त या फिर डिस्क्रिप्ट इकाइयों द्वारा होता है, ठीक है। तीसरा, यदि कारक जोड़ों के सदस्य असमान हो, असमान मतलब प्रथम पीढ़ी में हम लोग अगर एक शुद्ध पौधा ले लेते हैं और क्या लेते हैं, दूसरा बौना पौधा लेते हैं, तो वही बोल रहा है कि अगर उसमें जो सदस्य हो असमान हो लेकिन शुद्ध हो, इनमें से कोई एक दूसरे कारक पर प्रभावी होता है। तो हम लोग देखते हैं इसमें एग्जाम्पल के साथ देखेंगे, ठीक है। इसमें प्रभाविता का नियम होता क्या है, प्रभाविता का नियम, ठीक है, प्रभाविता का नियम इसमें क्या होता है, जब हम, जब विपरीत, क्या होता है, जब विपरीत लक्षणों वाले शुद्ध पादपों के, ठीक है, जब विपरीत लक्षणों वाले लक्षणों वाले शुद्ध पादपों के बीच, ठीक है, शुद्ध पादपों के बीच, या तो बोल सकते हैं शुद्ध पादपों में, ठीक है, शुद्ध पादपों में क्रॉस, या तो शुद्ध पादपों के बीच, ठीक है, ठीक है, तो बोल सकते हैं कि शुद्ध पादपों के बीच, या तो बोल सकते हैं पादपों में क्रॉस कराया जाता है, तो पादपों में क्रॉस कराया जाता है तो है तो तो क्या होते हैं एफ वन पीढ़ी में, क्या होते हैं, तो एफ वन पीढ़ी में, तो एफ वन पीढ़ी में, ठीक है, तो अगर हम क्या, अगर जो प्रभावी जो शुद्ध पादपों में अगर क्रॉस कराएँगे तो एफ वन पीढ़ी में क्या होता है, केवल प्रभावी लक्षण ही दिखाई देते हैं। एफ वन पीढ़ी में केवल केवल प्रभावी लक्षण ही प्रभावी लक्षण ही दिखाई देते हैं, दिखाई देते हैं, ठीक है, तो वह क्या था, वह पीढ़ी विषम युग्मजी भी कहते हैं, दिखाई देते हैं तो वह पीढ़ी विषम युग्मजी कहलाते हैं, ठीक है। ये सबको क्लियर हुआ? क्या कहते हैं प्रभाविता का नियम? उपरोक्त सभी लिखा है कि उसमें प्रभाविता के नियम के लिए कौन कौन सा सही कारक होता है। तो प्रभाविता का नियम क्या होता है कि जब विपरीत लक्षणों के बीच, ठीक है, जब विपरीत शुद्ध पादपों के बीच क्रॉस कराया जाता है तो प्रथम पीढ़ी में क्या होते हैं, प्रभावी लक्षण ही दिखाई देते हैं या फिर प्रभावी लक्षण ही प्रकट होते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, विषम युग्मजी कहलाते हैं या तो उसे विषम युग्मजी भी कहते हैं, ठीक है। ये सबको क्लियर हो गया। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एक विषम युग्मजी लंबे पादप एक समयुग्मजी, ठीक है, बौने पादप के साथ क्रॉस कराया जाता है तो बौने पादपों का प्रतिशत होगा, ठीक है। तो पांचवा का आंसर क्या हो जाएगा, तो इसमें हो जाएगा पचास परसेंट होता है। इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसमें लिखा है कि बी वाला लिखा है पच्चीस प्रतिशत, ठीक है, सी लिखा है पचहत्तर परसेंट और, और जो डी है दस परसेंट। तो इसमें क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो पांचवा का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, कितना हो जाएगा, पचास प्रतिशत। ये पचास प्रतिशत आता कैसा है, ठीक है। अगर मान लो हम लोग कोई प्लांट लेते हैं, ठीक है, विषम युग्मजी लंबे पादप और एक सम युग्मजी बौने पादप के बीच अगर क्रॉस कराते हैं तो कौन कितना प्रतिशत प्राप्त होता है और ये पचास प्रतिशत आया कहाँ से, ठीक है। तो हम लोग मान लेते हैं सपोज कोई लंबा पौधा ले लेते हैं, ठीक है, एक कैपिटल टी ले लिया, ठीक है, लंबा पौधा, लंबा पौधा, किसी चीज का भी पौधा ले लो सब, ठीक है, ये लंबा पौधा हो गया और एक क्या हो गया, बौना पौधा हो गया, बौना पौधा, ठीक है। इसके बीच इसमें क्रॉस करा देते हैं, तो कैपिटल टी का किससे क्रॉस कराएंगे, स्मॉल टी से, तो मिलेगा कहाँ हम लोग को, कैपिटल टी कैपिटल टी, अरे कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्रॉस कराएंगे कैपिटल टी का स्मॉल टी से, ठीक है। फिर इसके बाद करेंगे इस, ठीक है, ये मिला हम लोग को। ये कौन सा होता है? एफ वन पीढ़ी। ठीक है, क्या होता है? एफ वन पीढ़ी। ठीक है, ये जो होता है इसमें इसको बोलते हैं प्रथम पीढ़ी में। इसमें हम लोग क्या लेते हैं, पचास परसेंट इसका रहता है और पचास परसेंट क्या आता है, इसका रहता है। और ये क्या होता है, ये शुद्ध बौना पौधा होता है। ठीक है, और ये क्या होता है, शुद्ध लंबा पौधा होता है। तो इस क्वेश्चन में बोला ही क्या है, ठीक है, यदि एक विषम युग्मी लंबे पौधा, मतलब अगर पूरे एक शुद्ध लंबे पौधों को लेते हैं और दूसरा क्या लेते हैं, एक विषम समयुग्मजी बौने पौधों को लेते हैं, तो पचास प्रतिशत इसका होगा, पचास प्रतिशत इसका होगा। ठीक है, और इसमें बोला क्या है, तो बौने पौधे पौधे का प्रतिशत कितना होगा, तो अगर हम लोग इसका शुद्ध पौधा तो कितना प्रतिशत लेंगे, तो पचास प्रतिशत लेंगे। ठीक है, अगर इसको क्रॉस कराते हैं तो इसमें आ, कौन सा आ जाता है, इसका वन रेशियो वन का आ जाता है, इसमें कौन सा लंबा पौधा होगा। ठीक है, ये शुद्ध नहीं होगा, ठीक है, लेकिन लंबा पौधा होगा, सभी लंबा पौधा। हम लोग का कौन सा प्राप्त हुआ, लंबा पौधा प्राप्त होता है। हम लोग कितने रेशियो में लेते हैं, तो पचास पचास रेशियो को लेते हैं। ठीक है, पचास परसेंट इसका लेंगे, पचास परसेंट इसका लेंगे। ठीक है, शुद्ध बौना पौधा लेते हैं, शुद्ध लंबा पौधा लेते हैं। ये सबको क्लियर हुआ। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रथम संतति पीढ़ी, ठीक है, प्रथम संतति पीढ़ी की संतान का दोनों जनकों में से किसी एक के साथ किया गया संकरण, ठीक है, किया गया संकरण क्या होगा, उसमें चार ऑप्शन दिया गया। पहला दिया है टेस्ट क्रॉस, दूसरा दिया है बैक क्रॉस, और तीसरा दिया है रेसिप्रोकल क्रॉस, और चौथा दिया है मोनो हाइब्रिड क्रॉस। तो इसमें कौन सा क्रॉस हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बैक क्रॉस। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बैक क्रॉस क्या होता है, उसको किस नाम से बोलते हैं बैक क्रॉस को, ठीक है, संकर पूर्वज या प्रतीत संकरण। क्या बोलते हैं, संकर पूर्वज या प्रतीत संकरण। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है, आंसर नंबर हो जाएगा बी। तो छठा का क्या हो जाएगा, answer number B, option number, ठीक है, क्या हो जाएगा, बैक क्रॉस, बैक क्रॉस, या तो इसको बोलते हैं प्रतीत संकरण। क्या बोलते हैं, प्रतीत संकरण। ठीक है, इसको एक और नाम से बोलते हैं संकर पूर्वज भी। क्या बोलते हैं, संकर पूर्वज भी या संकर पूर्वज भी। तो एग्जाम में क्या करता है ना, कभी कभी कोई भी नाम से दे देता है और हम लोग को क्या रहता है, पता होते भी आंसर भी हम लोग नहीं लिख सकते, तो इसलिए एक चीज का कई डिफरेंट डिफरेंट नाम भी हो सकता है।
ठीक है, तो बैक क्रॉस होता क्या है? तो बैक क्रॉस क्या होता है? प्रथम संतानी पीढ़ी में क्या होता है? प्रथम संतानीय पीढ़ी में क्या होता है? प्रथम संतानी पीढ़ी, ठीक है, प्रथम संता, ठीक है, प्रथम संतानी पीढ़ी की संतान, ठीक है, में नहीं रहेगा, की संतानों के, ठीक है, क्या बोलते हैं इसमें, जो प्रथम संतानी पीढ़ी होता है, संतानों के दोनों, ठीक है, संतानों को दोनों जनकों, ठीक है, क्या होता है, दोनों जनकों में, ठीक है, में से किसी एक से किसी एक, ठीक है, क्या किसी एक के साथ भी किया गया संकरण, ठीक है, किसी एक के के साथ भी साथ भी किया गया संकरण, ठीक है, क्या क्रॉस या तो संकर बोल देते, किया गया संकरण संकर पूर्वज पूर्वज कहलाता है। ठीक है, या तो बोल सकते हैं इसको बैक क्रॉस भी बोल सकते हैं। और एक और नाम होता है इसका, क्या नाम होता है, यहाँ पे मैंने लिखा है प्रतीत संकरण भी। अब सबको क्लियर हुआ कि बैक क्रॉस होता है क्या? तो प्रथम संतानी पीढ़ी में कि, कि, प्रथम संतान प्रथम संतानी पीढ़ी के संतानों को जनकों में से किसी भी एक के साथ किया गया संकरण संकर पूर्वज कहलाता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, गुलाबी पुष्प वाले गुलाबास में स्वनिषेचन से प्राप्त प्रारूपी अनुपात होगा। तो गुलाबी पुष्प वाले गुलाबास में इसमें चार ऑप्शन दिया है। पहला ऑप्शन दिया है वन अनुपाते दो अनुपाते वन, दूसरा ऑप्शन दिया है थ्री अनुपाते वन, और तीसरा ऑप्शन दिया है वन अनुपाते वन अनुपाते वन अनुपाते वन, और चौथा ऑप्शन दिया है दो अनुपाते वन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है।
क्या हो जाएगा इसका? Option number A. Option number A क्या है? वन अनुपात दो अनुपात वन का, ठीक है, क्या है? और ये कौन से नियम का है? ठीक है, तो इसमें अपूर्ण प्रभाविता के नियम का है। क्या है? इनकम्प्लीट डोमिनेंस का। ये आता कैसे रेशियो है गुलाबास में, गुलाबास का फूल होता है, ठीक है, तो उसमें जब क्रॉस कराते हैं गुलाबास में स्वनिषेचन कराते हैं तो हमको कौन सा रेशियो प्राप्त होता है? तो वन अनुपात दो अनुपात वन का रेशियो प्राप्त होता है। और ये किस नियम के अंतर्गत आता है? तो अपूर्ण प्रभाविता के नियम के अंतर्गत है, अपूर्ण प्रभाविता, ठीक है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ठीक है। अच्छा, इनकम्प्लीट डोमिनेंस होता क्या है? तो इसमें देखते हैं जो एफ वन पीढ़ी में, ठीक है, एफ वन पीढ़ी में, एफ वन, ठीक है, इसमें होता क्या है कि एफ वन पीढ़ी के संतति में कोई भी, एफ वन पीढ़ी के संतति में, ठीक है, क्या करते हैं, एफ वन पीढ़ी के संतति में कोई भी लक्षण में कोई भी लक्षण, ठीक है, संतति पीढ़ी में कोई भी लक्षण प्रभावी या अप्रभावी न होकर, कोई भी लक्षण प्रभावी या अप्रभावी, अप्रभावी न होकर, न होकर मध्यवर्ती होता है, मध्यवर्ती होता है, ठीक है। ऐसे हम लोग इसके पहले वाले में देखे थे एक दो में कि जो प्रभावी, अगर मान लो हम लोग शुद्ध लंबे पौधे या फिर शुद्ध या फिर बौने पौधे में क्रॉस कराते हैं तो उसमें क्या प्रभावी होता है प्रथम पीढ़ी में, तो उसमें जो लंबा पौधा रहता है वो अपना प्रभाव दिखाता है। लेकिन जो गुलाबास का पुष्प होता है जो स्वनिषेचन कराते हैं तो उसमें क्या होता है, उसी से मतलब गुलाबास का जो पेड़ है उसको उसी में निषेचन कराते हैं, ठीक है। अगर ये प्लांट है कोई भी, ठीक है, उसका उसी में निषेचन, स्वनिषेचन का मतलब स्वयं उसी में निषेचन करा देते हैं, तो क्या होता है उसमें, तो उसमें कोई बीज का लक्षण दिखाई देता है। क्या दिखा है हमको? कोई बीज का लक्षण ही दिखाई देता है, ठीक है।
जो उसका प्रथम पीढ़ी में होगा तो उसमें क्या होता है हम लोग का, कोई बीच का लक्षण ही दिखाई देगा, ना तो वो प्रभावी दिखाई देता है ना ही अप्रभावी दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा? मध्यवर्ती। ठीक है, क्या दिखाई देगा? मध्यवर्ती। ठीक है, क्या दिखाई देगा? मध्यवर्ती दिखाई देगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका व्यक्ति, ठीक है, व्यक्ति जिसका जीनोटाइप आई ए आई बी है, ए बी रुधिर वर्ग प्रदर्शित करता है, यह किसके कारण होता है? ठीक है, तो किसके कारण होता है? तो ये सप्रभाविता के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसमें चार ऑप्शन दिया है। पहला ऑप्शन दिया है कि प्लियोट्रॉप प्लियोट्रॉपी, दूसरा दिया है सप्रभाविता, और तीसरा दिया है पृथक्करण, और चौथा दिया है अपूर्ण प्रभाविता। ठीक है, क्या दिया है? अपूर्ण प्रभाविता। यहाँ तक सबको समझ में आए? ठीक है, तो आगे देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर हो जाएगा, ठीक है, इसका हो जाएगा बी। ठीक है, आपका बी ऑप्शन क्या है? सप्रभाविता हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सहप्रभाविता। ठीक है, क्या हो जाएगा आंसर इसका? सहप्रभाविता। और सहप्रभाविता होता क्या है? ठीक है, इसको बोलते हैं कोडोमिनेंस। क्या बोलते हैं? कोडोमिनेंस, सहप्रभाविता। ठीक है, इसको बोलते हैं कोडोमिनेंस। क्या बोलते हैं इसको? कोडोमिनेंस बोलते हैं इसको। ठीक है, इसमें होता क्या है? इसमें दोनों दोनों ही जनकों के लक्षण को क्या बोलते हैं इसमें? इसमें दोनों ही जनकों के लक्षण को, ठीक है, क्या होता है इसमें दोनों ही जनकों के लक्षण, ठीक है, लक्षण, लक्षण नहीं हो, लक्षण दोनों ही जनकों के, ठीक है, इसमें सप्रभाविता में होता है क्या है कि इसमें दोनों ही जनकों के लक्षण क्या होते हैं, पृथक्करण से, पृथक्करण रूप से क्या करते हैं, एफ वन पीढ़ी में प्रकट होते हैं। दोनों जनकों के लक्षण पृथक होकर एफ वन पीढ़ी में एफ वन पीढ़ी में प्रदर्शित, प्रदर्शित, ठीक है, क्या होते हैं, प्रदर्शित या फिर बोल सकते हैं प्रदर्शित होते हैं या फिर प्रकट होते हैं, ठीक है, प्रदर्शित होते हैं, ठीक है। ये समझ में आया। इसमें क्या होता है, जो सप्रभाविता है, कोडोमिनेंस होता है, इसमें क्या होता है, इसमें दोनों ही जनकों के लक्षण क्या होते हैं, एफ वन पीढ़ी में पृथक होकर क्या करते हैं, प्रदर्शित होते हैं, या तो बोल सकते हैं प्रकट होते हैं। जैसे इसमें एग्जाम्पल में हम लोग ले सकते हैं कि जैसे एक लाल रंग का पुष्प लेते हैं, ठीक है, क्या लेते हैं, एक लाल रंग का पुष्प लेते हैं या फिर, ठीक है, लाल रंग का पुष्प लेते हैं या फिर कोई जैसे मान लेते हैं, ठीक है, एक लाल लाल कलर का पुष्प लेते हैं, ठीक है, रेड हो गया, रेड फ्लावर, ठीक है, इधर हम लोग क्या लिए, एक वाइट फ्लावर फ्लावर ले लिए। तो इन दोनों का जब क्रॉस कराएँगे तो हम लोग का कुछ डिफरेंट मिलेगा, ठीक है, मालूम क्या मिल गया, पिंक कलर का पिंक फ्लावर मिल गया। तो यही बोल रहा है कि अगर हम लोग, ठीक है, दोनों ही जनकों के लक्षण को पृथक होकर, ठीक है, अगर दोनों ही जनकों के लक्षण हम लोग क्रॉस कराते हैं, ठीक है, एक रेड फ्लावर का क्रॉस कराए, एक व्हाइट फ्लावर का क्रॉस कराए, तो दोनों का हम लोग को एक ही भी मिल गया, ठीक है, इसी में भी रेड का कुछ लक्षण मिल गया पृथक होकर, इसी को बोल रहा है, क्या बोल रहा है ये, पृथक होकर, ठीक है, ये बोल क्या रहा है कि जो पृथक होकर बोल रहा है, तो यही इसमें तो कुछ रेड के भी लक्षण आ गए और कुछ क्या आ गए, व्हाइट फ्लावर के भी लक्षण आ गए, तो हम लोग को मिल क्या गया, पिंक फ्लावर मिल गया। तो यही बोल रहा है कि जब दोनों जनकों के लक्षण एक पृथक होकर एफ वन पीढ़ी में आते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, सप्रभाविता, कोडोमिनेंस कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव में ए बी ओ रुधिर वर्गों में कितने जीनोटाइप संभव है, ठीक है, कितने जीनोटाइप संभव है। तो क्या है मानव, इसमें जीनोटाइप कितने होते हैं, ठीक है, तो जो मानव रुधिर ए बी ओ रुधिर वर्ग में कितने जीनोटाइप होते हैं, इसमें चार ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, कौन सा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, उसमें चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन ए है दो, ऑप्शन बी है चार, ऑप्शन सी है छः और ऑप्शन डी है चार आठ। तो ए बी ओ में कितने रुधिर वर्ग जीनोटाइप पाए जाते हैं, इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, ठीक है, छह प्रकार के जीनोटाइप पाए जाते हैं, ऑप्शन हो जाएगा सी। कैसे कैसे पाए जाते हैं ये देखते हैं हम लोग। ए रुधिर वर्ग में पाया जाता है, ठीक है, इधर ब्लड ग्रुप देख लेते हैं, इसका जीनोटाइप देख लेते हैं पहले। जीनोटाइप, ठीक है, तो अगर ए ब्लड ग्रुप होगा तो इसका जीनोटाइप क्या होता है, आई ए हो जाएगा, आई ओ हो जाएगा। ठीक है, अगर बी जीनोटाइप है, अरे ब्लड ग्रुप है तो इसका जीनोटाइप हो जाएगा I B I O. A B है जीनोटाइप तो इसका क्या हो जाएगा, ठीक है, ये भी ए, इसका जीनोटाइप हो जाएगा आई ए, ठीक है, आई ए आई बी। इसका जो ए होता है उसका अगर आई ए और आई ओ हो जाएगा, एक और इसका हो सकता है एंड आई ए आई ए, इसी तरह इसका भी हो जाएगा बी का भी, ठीक है, आई बी हो जाएगा आई बी। और एक और होता है जो आई बी और आई ओ होता है, और जो ए बी का होता है इसका क्या होता है, आई ए और आई बी होता है, और ओ का क्या होता है, आई ओ और आई ओ। ठीक है, तो इतना इसका क्या होता है, जीनोटाइप होता है। तो कितने जीनोटाइप हो गए, एक दो तीन चार पाँच छह। ये क्लियर हुआ इसका कि ए बी ओ में कितने प्रकार के जीनोटाइप संभव है, तो कितने प्रकार के जीनोटाइप संभव है, तो छह प्रकार के जीनोटाइप संभव है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, रुधिर वर्ग ओ वाली स्त्री ए बी रुधिर वर्ग के पुरुष के साथ विवाह करती है तो उसके पुत्र का रुधिर वर्ग कौन सा होगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसमें चार ऑप्शन दिया गया है, रुधिर वर्ग ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है जो ए रुधिर वर्ग, और जो ऑप्शन नंबर बी है तो बी रुधिर वर्ग, और ऑप्शन सी है ए बी रुधिर वर्ग, और ऑप्शन डी जो है ए बी रुधिर वर्ग। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है, अगर रुधिर वर्ग ओ वाली स्त्री से ए बी का क्रॉस कराएँगे तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो दसवां का आंसर क्या हो जाएगा, option number C. Option number क्या हो जाएगा, सी। सी क्या है, ठीक है, सी आपका जो ऑप्शन है ए या फिर बी रुधिर वर्ग हो सकता है, ए भी हो सकता है बी भी हो सकता है। ठीक है, अभी देख बताते हैं कैसे होता है इसका, कैसे भी हो सकता है, ए या रुधिर वर्ग बी हो सकता है। ठीक है, तो क्रॉस किससे कराना है, रुधिर वर्ग ओ रुधिर वर्ग ओ, ठीक है, क्या रुधिर वर्ग ओ वाली स्त्री है ये, क्या है ये, स्त्री है, मतलब फीमेल है। और उसके बाद क्रॉस किससे कराना है, रुधिर वर्ग स्त्री बी से, ठीक है, ए वाली स्त्री, ठीक है, बी रुधिर वर्ग, जो रुधिर वर्ग ओ है वो क्या है, स्त्री है, और जो रुधिर वर्ग बी है वो क्या है, पुरुष है। तो हम लोग इसको पता है इसका जीनोटाइप होता क्या है, तो जो वर्ग रुधिर वर्ग का जीनोटाइप होता है हम लोग का, तो ओ का जो रुधिर वर्ग उसका जीनोटाइप होता है आई ओ आई ओ, और जो ए बी का जीनोटाइप होता है उसका क्या होता है जीनोटाइप आई ए और आई बी, ठीक है। तो इसका हम लोग क्रॉस कराते हैं तो मिलता है क्या हम लोग को, ये ओ का हो गया, ठीक है, आई ए हो गया और इसका आई बी हो गया। और इसका हम लोग क्रॉस कराते हैं तो मिलता क्या है, यहाँ से आई ए मिल जाएगा, इसका इसका इसमें क्रॉस कराएँगे, ठीक है, और इसका क्रॉस इसमें कराते हैं तो क्या, क्या मिलता है, आई ए मिलेगा, आई ओ मिलेगा। फिर आई बी का क्रॉस आई ओ से कराते तो क्या मिलेगा, आई बी मिलेगा, फिर आई ओ मिलेगा, ठीक है। फिर आई बी और आई ओ का क्रॉस कराते हैं तो इसमें भी क्या मिलेगा, आई ओ और आई बी। इसके पहले हम लोग जो चार्ट, चार्ट बनाए थे इसके पहले वाले क्वेश्चन में जीनोटाइप में, तो उसमें क्या था, जो आई ए का, ठीक, जो ब्लड ग्रुप ए का था जीनोटाइप उसका क्या था, आई ओ आई ए था, ठीक है, इसका था आई ओ था, उसके बाद क्या था आई ए और इसका क्या था आई ए। ये क्या था, ब्लड ग्रुप ए का जीनोटाइप था। इसका ब्लड ग्रुप बी का जीनोटाइप क्या था, आई बी आई ओ और क्या था आई बी आई बी। तो हम लोग को रेशियो तो यही मिला है ना, क्या रेशियो मिला है, तो आई ए और आई ओ मिला है, इसका भी रेशियो मिला है आई ए और आई ए। तो यहाँ से हम लोग को मिल जाएगा ये ब्लड ग्रुप क्या हो जाएगा, ए ब्लड ग्रुप हो जाएगा, ठीक है, ए ब्लड ग्रुप। और इसका क्या मिला है ब्लड ग्रुप, यहाँ से इसको क्या मिला है, ब्लड ग्रुप बी का मिला है, बी ब्लड ग्रुप।
ठीक है, तो यहाँ से पता चला कि कैसे आया कि ए भी हो सकता है, बी भी रुधिर वर्ग हो सकता है। अगर स्त्री का ब्लड ग्रुप ओ है और पुरुष का स्त्री का जो ब्लड ग्रुप है ए बी है पुरुष का, तो उन दोनों का जो बेबी होगा, ठीक है, जो बच्चा पैदा होगा तो किसका, उसका ए भी हो सकता है और बी भी रुधिर वर्ग हो सकता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या है कि कौन सा अनुवांशिक एक विकार है, ठीक है, कौन सा अनुवांशिक विकार 21वें क्रोमोजोम की त्रिसूत्रता के कारण होता है। इसमें चार ऑप्शन दिया गया है, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम दूसरा है, और सी, सी वाला जो है डाउन सिंड्रोम है, और जो डी है थैलेसीमिया है। क्या है? थैलेसीमिया है। तो कौन सा इक्कीसवें क्रोमोजोम के कारण होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है आपका ग्यारहवां का, ठीक है, तो अनुवांशिक विकार इक्कीसवें क्रोमोजोम की त्रिसूत्रता, त्रिसूत्रता का मतलब ट्राइसोमी हो जाता है। तो ग्यारहवां का आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डाउन सिंड्रोम के कारण। किसके कारण होता है? डाउन सिंड्रोम के कारण। इसका आंसर हो जाएगा डाउन सिंड्रोम, ठीक है, इतना सबको क्लियर हुआ। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डाउन सिंड्रोम। और डाउन सिंड्रोम होता क्या है? यह क्या होता है? यह रोग इक्कीसवें जोड़ी के गुणसूत्र, डाउन सिंड्रोम क्या होता है? इक्कीसवें गुणसूत्र, ठीक है, इक्कीसवें इक्कीसवें गुणसूत्र, ठीक है, इक्कीसवें जोड़े के, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, यह रोग इक्कीसवें जोड़े के गुणसूत्र के, ठीक है, जो इक्कीस, पहले ये समझ लेते हैं, जो इक्कीसवें जोड़े का गुणसूत्र होगा वो क्या होता है? ऑटोसोम्स होता है। क्या होता है? ऑटोसोम्स होता है। और जो उसके बाद होता है, ठीक है, बाईसवें गुणसूत्र, बाईसवें गुणसूत्र में क्या होता है? ये ऑटोसोम्स होता है, ऑटोसोम होता है। लेकिन जो तेईसवां जोड़ा का गुणसूत्र होता है वो क्या होता है? हेट्रोसोम होता है। क्या होता है? हेट्रोसोम होता है, ठीक है। तो ये किसके कारण होता है? इक्कीसवें जोड़े के ऑटोसोम्स के गुणसूत्र के कारण। तो लिखेंगे क्या? इक्कीसवें जोड़े गुणसूत्र, ऑटोसोम के क्या हो जाने के कारण ऑटोसोम्स में ऑटोसोम्स के ट्राइसोमी हो जाने के कारण हो जाने के कारण, ठीक है, हो जाने के कारण जो त्रिगुणता, क्या होता है, त्रिगुणता, या तो उसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, कि ट्राइसोमी हो जाने के कारण हो जाने के कारण उत्पन्न उत्पन्न लक्षण डाउन सिंड्रोम, या फिर उत्पन्न लक्षण को क्या बोलते हैं, त्रिगुणता कहते हैं, ठीक है, त्रिगुणता कहते हैं, ठीक है। इतना से सबको क्लियर हुआ कि जो इक्कीसवें गोड़े के, इक्कीसवें जोड़े के जो गुणसूत्र ऑटोसोम्स होते हैं, इसमें क्या होता है, जो तेईसवां गुणसूत्र होता है वो क्या बोलते हैं, इसको हेट्रोसोम बोलते हैं। हेट्रोसोम क्यों बोलते हैं? और फीमेल का क्या होता है, फीमेल का सारा गुणसूत्र क्या होता है, एक्स एक्स होता है, लेकिन जो मेल का गुणसूत्र होता है वो क्या होता है, बाईसवें जोड़े तक का गुणसूत्र क्या होता है, एक्स एक्स होता है, लेकिन जो तेईसवें गुणसूत्र क्या होता है, एक्स एक्स क्या होता है, इसको क्या बोलते हैं, ऑटोसोम बोलते हैं। लेकिन जो तेईसवां गुणसूत्र होता है वो क्या होता है, एक्स वाई होता है, इसको क्या बोलते हैं, हेट्रोसोम, क्या बोलते हैं, हेट्रोसोम, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि यह इक्की-, यह रोग इक्कीसवें जोड़े के गुणसूत्र, ठीक है, गुणसूत्र ऑटोसोम्स के ट्राइसोमी हो जाने के कारण, हो जाने के कारण उत्पन्न लक्षण त्रिगुणता कहते हैं, या तो इसको क्या बोल सकते हैं, इसको डाउन सिंड्रोम भी कहते हैं।
ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो, इसको क्या बोलते हैं? त्रिगुणता। तो इसमें क्या होता है, जो यह लक्षण उत्पन्न होता है, ठीक है, इसमें क्या होता है, इसको ऊपर लिख देते हैं यहाँ पे। ये तो सबको क्लियर हुआ कि हेटेरोसोम्स किससे कहते हैं और ऑटोसोम्स क्या होते हैं, ये तो सबको पता चल गया ना। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो इसमें क्या होता है, इस रोग से ग्रस्त व्यक्ति ग्रस्त व्यक्ति में छियालीस गुणसूत्र की जगह 47 गुणसूत्र गुणसूत्र हो जाते हैं, जिसके कारण इसमें इनको जिसके कारण इनको इनको मंगोलीय, ठीक है, मंगोलियन जड़ता भी कहते हैं, भी कहते हैं, ठीक है। और इसमें क्या कौन कौन सा लक्षण होता है डाउन सिंड्रोम में, ये तो सबको क्लियर हुए, ठीक है। डाउन सिंड्रोम होता है क्या, उसका लक्षण भी देख लेते हैं एक लाइन में। इसमें क्या होता है, कद छोटा होता है, माथा चौड़ा होता है, ठीक है, और जो शरीर होता है, अगर कद छोटा होता है, इसका जीभ मोटी होती है, शारीरिक विकास शारीरिक विकास सही नहीं होता है।
ठीक है, तो इस रोग से जो व्यक्ति, जो भी इंसान इस रोग से ग्रसित होते हैं, उसमें क्या होता है, उनकी जो शारीरिक विकास अच्छी नहीं होती, उनकी मंद बुद्धि होती है, और क्या होता है, उनका कद छोटा होता है और उनकी जो माथा होती है चौड़ा होता है, उनका पूरी तरह से डेवलपमेंट नहीं हो पाता, उनकी बॉडी की, उसके मस्तिष्क की क्या होता है, पूरी तरह से विकास नहीं हो पाता है। और इसमें क्या होता है, जो छियालीस गुणसूत्र की जगह पर क्या हो जाते हैं, सैंतालीस गुणसूत्र हो जाते हैं। ये लास्ट क्वेश्चन था, यहाँ तक क्लियर हुआ सबको? ठीक है, थैंक यू।